साथियों, आपने सीखा कि हम फ्रीलांसिंग कैसे करें या एक अच्छे फ्रीलांसर किस प्रकार बने और फ्रीलांसिंग में हम किस किस प्रकार के काम कर सकते हैं। यदि आप excel जानते हैं, excel में आप एक्सपर्ट हैं या हमारे साथ रह के आप excel सीख रहे हैं, तो आप फ्रीलांसिंग से काफ़ी अच्छी रकम कमा सकते हैं, वो भी पार्ट टाइम काम करके एक दो घंटे या तीन घंटे मैक्सिमम आप काम करके दो से तीन हज़ार और चार हज़ार रुपये तक आप कमा सकते हैं। इससे पहले वीडियोस में हमने आपको बताया था कि हम फ्रीलांसिंग पे excel से संबंधित वर्क कैसे करें या फिर हमको excel से संबंधित कौन-कौन सा ऐसा वर्क है जो फ्रीलांसिंग पे मिल सकता है, जिसके दो वीडियो मैंने ऑलरेडी आपको बताए हैं। ऐसा ही एक और काम है जो फ्रीलांसिंग पे आपको मिल सकता है। मैं आपको विद प्रूफ दिखाऊंगा कि ऐसे और भी लोग हैं जो इस प्रकार का काम कर रहे हैं और आप भी इस काम को कर सकते हैं यदि आपको excel आता है तो। तो कैसा वर्क है, कैसे हम उस वर्क को आसानी से कर पाएंगे मात्र पंद्रह से बीस मिनट के अंदर, तो इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं computer Gyan Guruji चैनल। तो चलिए सीख लेते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको फाइवर पे लेके चलता हूँ। फाइवर पे यहाँ पे मैंने सर्च किया डाटा फॉर्मेटिंग एंड क्लीनिंग। तो इससे रिलेटेड हमारे पास बहुत ज़्यादा ऐसे फ्रीलांसर आ गए जो इस प्रकार का काम करते हैं। लगभग ये उनतालीस हज़ार ऐसे फ्रीलांसर हैं जो इस टाइप का काम करते हैं, जिसके अंदर हम कोई भी एक उठा ले। देखो ये है, ये काम करता है डाटा क्लीनिंग का, डाटा फॉर्मेटिंग का, डाटा एडिटिंग, डाटा क्लीन अप, है ना, रिमूव डुप्लीकेट, इस तरीके का काम करता है। तो हम इसी को एक बार ओपन करके देखते हैं। यहाँ पे डाटा क्लीनिंग के लिए इसने अपना कुछ क्राइटेरिया तय किया है, जिसके अंदर देखो बेसिक के अंदर यहाँ पे बता रहा है कि ये डाटा क्लीनिंग करता है, उसमें एक हज़ार रोज़ होती हैं और कॉलम छः होते हैं पर सीट, यानी कि एक वर्कशीट के अंदर मैक्सिमम छः कॉलम और एक हज़ार रो का डेटा है, तो उसका ये चार्ज करता है आठ सौ अट्ठावन। ये इसका बेसिक पैकेज है। स्टैंडर्ड पैकेज चेक करें इसका, तो स्टैंडर्ड पैकेज में ये कह रहा है कि पाँच हज़ार तक रो और दस कॉलम पर सीट होंगे, तो ये चार्ज कर रहा है तीन हज़ार चार सौ इकतीस रुपये। और इतना काम करने में समय कितना लगेगा, यदि हम बेसिक का जो हमारे पास एक हज़ार रो और छः कॉलम का यदि हम काम करना है, तो यहाँ पे आपका मात्र दस से पंद्रह मिनट आपके लगते हैं। और स्टैंडर्ड के अंदर यदि पाँच हज़ार रो है और दस कॉलम है तो आपके मैक्सिमम बीस मिनट लग जाएंगे। और यदि प्रीमियम आप करते हैं जिसके अंदर दस हज़ार रो और पंद्रह कॉलम हो सकते हैं, जिसकी कीमत तय करी है छः हज़ार आठ सौ बासठ रुपये, तो इसके अंदर यदि आप करेंगे आराम आराम से काम तो भी आप उसको आधे घंटे से पौन घंटे के अंदर आराम से निपटा देंगे, बिल्कुल स्लोली स्लोली करेंगे तो। आप अपने अनुसार रेट तय कर सकते हैं कि आप कितना चार्ज लेना चाहेंगे। उसके लिए आप डिलीवरी डे भी तय कर सकते हैं। जैसे प्रीमियम के लिए इसने थ्री डेज़ डिलीवरी के लिए कहा है, स्टैंडर्ड के अंदर कह रखा है दो दिन का और बेसिक के अंदर एक दिन का डिलीवरी डे का है। अब यहाँ पे इसके रिव्यू चेक करते हैं, क्योंकि कुछ परसेंट लगभग पाँच परसेंट तक रिव्यू भी आते हैं। तो रिव्यू के अंदर यहाँ पे देखते हैं इसके वन सेवन नाइन रिव्यू आए हुए हैं, फोर पॉइंट नाइन, तो जो कि काफ़ी अच्छे रिव्यू कहे जाएंगे।
तो आप अपनी एक प्रोफाइल क्रिएट कर सकते हैं। यदि आप काम करना चाहते हैं डेटा एंट्री का, डेटा क्लीनिंग का और फॉर्मेटिंग का, तो काफ़ी अच्छी रिवेन्यू जनरेट कर सकते हैं यदि आपको excel में काम आता है तो। और यदि नहीं आता है कोई बात नहीं, आप हमारे साथ बने रहे। इस तरीके का काम आपको क्लाइंट से कैसा कैसा फॉर्मेट मिल सकता है और उसको आप कैसे क्लीन करेंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा। अभी मैं आपको एक फॉर्मेट दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए ये फॉर्मेट है बहुत ज़्यादा। यहाँ पे मेरे पास लगभग साढ़े छः सौ रो मैंने डाली हुई है, मैं दिखाता हूँ लास्ट तक, कंट्रोल एंटर, लगभग 642 रो का मैंने डाटा यहाँ पे लिया है और कॉलम भी मेरे पास काफ़ी ज़्यादा है। तो ये डेटा काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड डाटा है, बहुत ही कठिन है, देखते ही सर में दर्द होने लगे कैसे क्लीन करें हमको, इसमें क्या क्लीन करना है। और क्लाइंट की रिक्वायरमेंट है यहाँ पे उसको इस डेटा में से चाहिए date, email, phone number, state और नेम, ये पूरी डिटेल उसको साफ-साफ चाहिए जितनी भी उसने ट्रांजैक्शन करी है। ये एक महीने की ट्रांजैक्शन है, सिर्फ अगस्त महीने की। मंथली ट्रांजैक्शन ऐसे हो सकती है। और जिसको excel नहीं आता है उसके लिए ये घंटों का काम है, और जिसको excel आता है, जिसने हमारे साथ सीखा है, तो मैं आपको दिखाऊंगा कि ये काम घंटों का नहीं सिर्फ चंद मिनटों का काम है। किस प्रकार करेंगे, आपको सबसे पहले तो डाटा मिल गया। इस डेटा को यदि आप लॉस नहीं करना चाहते हैं, यदि आप इस ओरिजिनल डाटा को सेफ रखना चाहते हैं, तो सबसे पहले आप इसकी कॉपी बना लें। कैसे बनाएंगे, हम यहीं पे राइट क्लिक यूज़ करेंगे, मूव और कॉपी पे चले जाएंगे और यहाँ से सबसे पहले हम इसकी कॉपी क्रिएट कर लेंगे एंड इसी सीट में एंड में और ओके कर देंगे। तो यहाँ पे देखो इसकी एक डुप्लीकेट सीट बन गई, राइट। तो इसकी डुप्लीकेट सीट बना के आप रख लें, आपके पास ओरिजिनल डेटा रहेगा। अब आप किसी भी सीट में एडिटिंग कर सकते हैं, किसी में भी आप क्लीनिंग कर सकते हैं डाटा को। अब देखिए हमको क्या चाहिए यहाँ पे, हमको हमारे जितने भी डेटर्स हैं उनके हमको name, phone number, state, name और हमको एक सेटलमेंट डेट, ये हमको चीज़ें चाहिए। तो देखो यहाँ पे सबसे पहले सेटल डेट तो हमारे पास है, स्टार्ट डेट की हमको ज़रूरत नहीं है, सेटल डेट की ज़रूरत है, सेटल डेट रख लेंगे। दूसरा हमको email ID, phone number, state name चाहिए, वो हमको कहाँ पे मिल रहे हैं, करेंसी, फीस, इस चीज़ की देखो ज़रूरत नहीं है, क्लाइंट ने हमसे कोई रिक्वायरमेंट नहीं करी है इनकी। तो यहाँ से और यहाँ तक ये डेटा हमारे किसी काम का नहीं है, इसको हम डिलीट कर देंगे। ठीक है, बिल्कुल डिलीट कर सकते हैं क्योंकि हमने ओरिजिनल डेटा को पहले अलग से रख लिया है। उसके बाद एड्रेस आता है, एड्रेस एंड डिटेल्स। इसके अंदर क्या क्या डिटेल्स है, इसके अंदर देखो नेम है एम्प्लॉय का, एम्प्लॉय की मेल आईडी है, फ़ोन नंबर और स्टेट है। लगभग सारा डेटा हमारा इसी सेल के अंदर है। उसके बाद पेमेंट, ऑर्डर आईडी, इनमें से भी अगर कुछ चाहिए हमको तो वो कॉलम रख लेंगे, वरना उनको भी हम सेलेक्ट करेंगे और सभी को डिलीट कर देंगे। क्लियर। अब हमारे पास सिर्फ यहाँ पे दो कॉलम रह गए, रह गए ना, इन्हीं की हमको ज़रूरत है। अब यहाँ पे कुछ इस तरह हो सकता है, आपके कुछ ब्लैंक्स भी हो सकता है, कुछ एरर मैसेज हो सकते हैं, तो हम उनको डिलीट कर देंगे। ब्लैंक को किस प्रकार डिलीट करेंगे, इसी सेल में ब्लैंक है तो इसी सेल में हम आएंगे, इसी को कंप्लीट सेलेक्ट कर लेंगे, इसको नीचे तक जहाँ तक भी ये डेटा है, राइट।
दो तरीके बताऊंगा मैं, दोनों तरीके से देखना। कंप्लीट लास्ट तक जितना डेटा हमारे पास है वहाँ तक हमने सेलेक्ट किया। हम करेंगे कंट्रोल जी और यहाँ पे चले जाएंगे स्पेशल के अंदर और हमने करना है ब्लैंक्स और ओके करेंगे। तो यहाँ पे देखो जितने भी ब्लैंक्स थे वही सारे हमारे सेलेक्ट हो गए। पहला तरीका हो गया। दूसरा, हम यहाँ पे फिल्टर लगा लेंगे। उसके लिए करेंगे ऑल्ट डी एफ एफ। ये कमांड आप याद करके रखना, बिल्कुल आसान कमांड है। और हम यहाँ से फिल्टर करेंगे, पहले तो सभी के फिल्टर हटा देंगे और लास्ट में से हम ब्लैंक को फिल्टर कर लेंगे, तब भी हमारे सिर्फ ब्लैंक्स यहाँ पे फिल्टर आ जाएंगे। इस कॉलम में से, डेट वाले में से नहीं, ब्लैंक हमारे एड्रेस वाले में थे, ठीक है। तो हमारे सारे ब्लैंक आ गए। अब दोनों स्थिति में जहाँ पे हमने ब्लैंक को फिल्टर किया है, ब्लैंक को सिलेक्ट किया है, एक ही बात हमने फिल्टर कर लिया तो अब सेलेक्ट करना पड़ेगा सभी ब्लैंक्स को हमने। और इनको किसी भी एक पे राइट क्लिक यूज़ करेंगे और करेंगे delete row, entire row, okay, right. सारे ब्लैंक्स हमारे डिलीट हो जाएंगे, नीचे कुछ और रह गए, ये हमारे सेलेक्ट नहीं हुए थे क्योंकि हो सकता है डेट के अंदर भी कुछ ब्लैंक्स थे, राइट। तो इनको भी मैं डिलीट कर देता हूँ। तो सारे हमने यहाँ पे ब्लैंक रिमूव कर दिए हैं। अब मैं फ़िल्टर को हटाता हूँ, ऑल्ट डी एफ एफ, फिल्टर हमारा हट गया। अब सिंपल सा काम बचा है, हमने इनको अलग अलग करना है। पहले देखिए इस डेटा को आराम से देखिए, यहाँ पे आपको कुछ कॉमन चीज़ नज़र आ सकती है और ऐसी कॉमन चीज़ जो भी डेटा एंट्री करता है उसके अंदर मिल जाती है कॉमन। हमको कॉमन ढूंढना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे देखिए कुछ लिखा हुआ है नेम, उसके बाद नेम के बाद कोलन और फिर रोहन नेम लिखा है, है ना, फिर कोमा, फिर ईमेल, फिर कोलन, फिर मेल आईडी, उसके बाद फिर से कोमा यूज़ किया है, फिर फ़ोन, कोलन और फ़ोन नंबर। तो इस प्रकार से कोमा और कोलन का यूज़ किया गया है इस डेटा में और उस पूरे डेटा को स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर डाला है। तो अब ये सारा हमने क्लीन करना है। आप बिना किसी फॉर्मूला के आसानी से क्लीन कर सकते हैं, मैं आपको सिर्फ ऑप्शन बताऊंगा। तो उस ऑप्शन के लिए सिंपली आपने इस पूरे कॉलम को सेलेक्ट करना है, कंट्रोल शिफ्ट डाउन प्रेस करेंगे, पूरा कॉलम हमारा सेलेक्ट हो गया। इसके बाद आपने डेटा में जाना है और डेटा के अंदर आपको मिल रहा है यहाँ पे टेक्स्ट टू कॉलम, इस पर क्लिक कर दें। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन नज़र आ रहे हैं, डेलिमिटेड और फिक्स्ड विथ। हमारे पास यहाँ पे कॉमन चीज़ें हैं, स्पेस है, कोमा है, कोलन, सेमी कोलन, कोई भी स्पेशल मार्क है, तब हमने यहाँ पे इसको डेलिमिटेड पे करना है और कर देंगे नेक्स्ट। नेक्स्ट के अंदर जाएंगे तो आपको यहाँ पे डेलिमेटर्स में सबसे पहले बाय डिफ़ॉल्ट टैब यहाँ पे सेलेक्ट हुआ मिल सकता है ना, ये चेक मिल सकता है। हमारे पास यहाँ पे टैब नहीं है, क्या कॉमन है हमारे पास, कोलन है और कोमा है। तो यहाँ पे देखो कोमा भी है, सेमी कोलन भी है, स्पेस भी है, लेकिन कोलन नहीं है। कोलन के लिए हम अदर्स में जाके यहाँ पे कोलन सेलेक्ट कर लेंगे। मैंने यहाँ पे कोलन डाला है ना, यहाँ पे कोलन है पहले, या फिर स्टार लगा हुआ है, स्टार लगा सकते हैं। तो जहाँ जहाँ कोलन थे वहाँ वहाँ से ये कॉलम स्प्लिट नज़र आएंगे आपको। लेकिन यहाँ पे देखो नेम का अलग बन गया, फिर रोहन कोमा ईमेल आ गया, फिर मेल आईडी कोमा फ़ोन आ गया ना, कुछ अच्छा नहीं बना तो हम क्या करते हैं, हम टैब को तो हटा देते हैं यहाँ से और कोमा पे भी हम चेक कर देते हैं। तो देखो कोमा से भी ये कॉलम स्प्लिट हो गए। अब हमारा काम आसान हो गया, हम इसको कर देते हैं यहाँ पे फिनिश। फिनिश कर देंगे और जैसे ही फिनिश करेंगे तो हमारा पूरा डेटा यहाँ पे देखो मैं इसका साइज बढ़ाता हूँ, ये अलग-अलग कॉलम वाइज यहाँ पे बट गया, बट गया ना। अब क्या करना है हमने, जो ये कॉलम है हमारे पास, ये कंप्लीट हमने ये कॉलम नहीं लेना है, इसको सेलेक्ट करेंगे, ईमेल को सेलेक्ट करेंगे, फ़ोन को सेलेक्ट करेंगे और स्टेट को सेलेक्ट करेंगे और राइट क्लिक करके कर देंगे डिलीट। अब इनकी हम हेडिंग्स डाल लेते हैं। ये तो हो गया हमारे पास नेम, ये है हमारे पास ईमेल, ये फ़ोन नंबर और ये हमारे पास स्टेट, राइट। इनको हम एडजस्ट कर लेते हैं इनके कॉलम के हिसाब से, जो मेल ज़्यादा बड़ी है वो ज़्यादा नज़र आ रहा है। सारे हो गए, आराम से बोल्ड कर देंगे। और जो भी हमने बॉर्डर बनाना है, जो इसकी फॉर्मेटिंग करनी है, वो आप इसकी कंप्लीट फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। जैसा बॉर्डर बनाना चाहें वैसा बॉर्डर बना सकते हैं, अलाइनमेंट, अलाइनमेंट कर सकते हैं, फॉर्मेटिंग कैसे करनी है, ये सिंपल काम आसानी से कर सकते हैं। तो फिलहाल हमारा काम रेडी हो चुका है, बिल्कुल कंप्लीट है काम, और हम आराम से क्लाइंट्स को ये काम दे सकते हैं। लेकिन अभी भी कुछ यहाँ पे कमी है, वो मेरे को नज़र आ गई, आपको नज़र नहीं आई है वो कमी। देखिए डेटा हमने क्लीन करने का ज़िम्मा लिया था, लेकिन डेटा अभी पूरी तरह से यहाँ पे मेरे को क्लीन नज़र नहीं आ रहा, सारी चीज़ें सही है। और यहाँ पे देखो जो स्टेट आए हैं इसके लास्ट में स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज का साइन आ रहा है, है ना, इसका मतलब डेटा क्लीन नहीं हुआ है। इसको कंप्लीट फिर से सेलेक्ट करेंगे, इसी कॉलम को कर लेना है हमने, कंट्रोल शिफ्ट डाउन प्रेस करेंगे, अपने कीबोर्ड से करेंगे कंट्रोल एच, और यहाँ पे हमने रिप्लेस कर देना है स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज को किसमें रिप्लेस करना है, ब्लैंक में। यहाँ पे कुछ नहीं लिखेंगे, ब्लैंक छोड़ेंगे, रिप्लेस ऑल, देन ओके. 651 के 651 हमारे क्लीन हो चुके हैं। अब कह सकते हैं कि हमारा डेटा फुल्ली क्लीन है। तो जो भी रिक्वायरमेंट है क्लाइंट की, उस रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप उस डेटा को आसानी से क्लीन कर सकते हैं। इसी प्रकार के और भी वीडियो आपको मिलते रहेंगे, हमारे साथ बने रहिए। तो आई होप वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। इसी प्रकार के और भी वीडियो देखते रहने के लिए हमारे साथ बने रहें। हमारे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें, में लाइक करें, और यदि नए हैं आप हमारे चैनल पे तो हम सब्सक्राइब जरूर कर लें।